देखिए क्वेश्चन है, चलती गाड़ी के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर क्यों झुक जाते हैं? चलिए इस क्वेश्चन को चित्र और उदाहरण के द्वारा आपको समझा देते हैं। देखिए, आप लोगों ने देखा होगा कि चलती हुई गाड़ी है, अचानक अगर रुक जाती है तो उसमें बैठे यात्री आगे की तरफ झुक जाते हैं। इसका कारण यह है कि गाड़ी के अचानक रुकने पर गाड़ी के संपर्क में स्थित यात्रियों के शरीर का नीचे का भाग तो तुरंत ही विरामावस्था में आ जाता है। नीचे का भाग मतलब जो गाड़ी की फर्श है और पैर, वो तुरंत ही विरामावस्था में आ जाते हैं। विरामावस्था मतलब वो रुक जाते हैं, परंतु उनके शरीर का ऊपरी भाग जड़त्व के कारण उसी वेग से आगे की ओर चलने का प्रयास करता है, यानी उसी वेग से चलने का प्रयत्न करता है, इसीलिए यात्री आगे की ओर झुक जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि मोटर कार के रुकने पर उसका जो फर्श है और उस पर टिके यात्रियों के जो पैर होते हैं, फर्श और पैर, वो तुरंत ही ठहर जाते हैं, तुरंत ही रुक जाते हैं। जैसे ही मोटर कार रुकी तो उसकी फर्श और जो यात्रियों के पैर होते हैं वो रुक जाते हैं, परंतु शरीर का जो शेष भाग होता है वो जड़त्व के कारण अभी भी गतिशील रहता है। जड़त्व क्या है, अगर आपके मन में प्रश्न हो तो वस्तुओं की ऐसी प्रवृत्ति जो स्वतः ही अपनी विराम या गति की अवस्था को नहीं बदलती, उसे ही जड़त्व कहा जाता है। अपने आप ही अपनी विराम या गति की अवस्था को ना बदलें, उन्हें ही जड़त्व कहते हैं। अगर जड़त्व के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो मैंने बताया कि उसकी फर्श और पैर ठहर जाते हैं, लेकिन शरीर का शेष भाग जड़त्व के कारण अभी भी गतिशील रहता है, इसीलिए यात्री आगे की तरफ झुक जाते हैं। यही कारण है कि तेज दौड़ता हुआ घोड़ा जब यकायक रुक जाता है तो उस पर जो बैठा हुआ सवार होता है, अगर वो ढीला ढाला बैठा है तो आगे की ओर गिर जाता है। अगर कोई घोड़ा है तेजी के साथ दौड़ रहा है और उस पर सवार ढीला ढाला बैठा है तो वो आगे की तरफ गिर जाता है। आप लोगों ने देखा भी होगा। इसी प्रकार से यदि हम किसी गाड़ी में बैठे हैं और गाड़ी अचानक दाईं ओर मुड़ जाती है तो हमारे पैर तो गाड़ी के साथ साथ दाईं दिशा में वेग ले लेते हैं, परंतु शरीर का ऊपरी भाग अभी भी पहली ही दिशा में गतिमान रहता है और हमारा शरीर विपरीत दिशा की ओर झुक जाता है या बाईं ओर झुक जाता है। तो आशा है आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।